फ्रेंड्स, आइए हम अपनी केमिकल प्रॉपर्टीज की जर्नी को शुरू करते हैं। तो आज के लेक्चर में हम Acids और Bases को आपस में रिएक्ट करवाएंगे और देखेंगे कि क्या होगा। तो फ्रेंड्स, एक्सपेरिमेंट के तौर पे मैं एक एसिड ले लेता हूं, जैसे कि hydrochloric acid which is HCl, और एक बेस ले लेते हैं जैसे कि NaOH यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो स्टूडेंट्स, अब आप मुझे कहेंगे कि क्या हमें केमिकल फॉर्मूला के देख के ही ये पता चल सकता है कि कौन एसिड है और कौन बेस? जी हाँ फ्रेंड्स, इसे समझने का एक बहुत ही आसान तरीका है। मोस्टली क्या होता है, जो हमारे Acids होते हैं उनके केमिकल फॉर्मूले में H प्रेजेंट होता है, जबकि जो हमारे Bases हैं मोस्टली उनके फॉर्मूले में OH प्रेजेंट होता है। जैसे कि यहाँ पर जो हमारा एसिड है वो है hydrochloric acid which is HCl, और आप देख सकते हैं कि इसके फॉर्मूले में H प्रेजेंट है और इसीलिए ये एक एसिड है। और जो हमारा बेस है विच इज NaOH, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उसके फॉर्मूले में OH प्रेजेंट है और इसी वजह से वो एक बेस है। सो फ्रेंड्स, मोस्टली जिन फॉर्मूलाज में H होता है वो Acids होते हैं, जबकि जिस केमिकल फॉर्मूले के अंदर OH होता है वो मोस्टली Bases होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसी तरीके से किसी भी केमिकल फॉर्मूले को देख के ये पहचान सकते हैं कि वो एक एसिड है या फिर एक बेस। तो फ्रेंड्स, जब हमारे एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करते हैं तो होता यह है कि हमारे एसिड में हाइड्रोजन के अलावा यानी कि H के अलावा जो बाकी बचा हुआ पार्ट है वो, और जो हमारा बेस है उसमें OH के अलावा जो बाकी बचा हुआ पार्ट है वो, वो आपस में रिएक्ट करके एक सॉल्ट बना देते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे हाइड्रोक्लोरिक एसिड में H के अलावा है Cl यानी कि क्लोरीन, और जो हमारा बेस है उसमें OH के अलावा क्या है, उसमें OH के अलावा प्रेजेंट है Na, राइट फ्रेंड्स। तो यहाँ पर ये जो Na और Cl है ये आपस में रिएक्ट करके एक सॉल्ट बनाते हैं विच इज NaCl, जिसका नाम है सोडियम क्लोराइड। और फ्रेंड्स, बाकी क्या बच गया? बाकी हमारे एसिड में बच गया H और हमारे बेस में बच गया OH, और ये जो H और OH हैं ये आपस में मिलके वाटर बना देते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब हमारे एसिड और बेस ने आपस में रिएक्ट किया तो हमें एक सॉल्ट मिला विच इज NaCl और कुछ पानी फॉर्म हो गया विच इज H2O। तो फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर जो हमारा सॉल्ट बना है उसे एनालाइज करें तो वो है सोडियम क्लोराइड। और जानते हैं ना ये सोडियम क्लोराइड क्या है? राइट, ये सोडियम क्लोराइड वो नमक ही तो है जो हम अपने घरों में यूज करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही एसिड और यही बेस आपस में रिएक्ट करके सॉल्ट बनाते हैं और वाटर रिलीज करते हैं, ऐसा नहीं है। इसके तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। चलिए मैं एक और एग्जाम्पल डिस्कस करता हूं। जैसे कि अब यहां पर मैं एसिड ले लेता हूं हाइड्रोक्लोरिक एसिड और उसे सेम बेस के साथ यानी कि NaOH के साथ रिएक्ट करवाता हूं। तो दोस्तों, यहां पर भी क्या होगा कि जो हमारा एसिड है उसमें हाइड्रोजन पार्ट के अलावा जो बाकी बचा हुआ पार्ट है विच इज SO4, वो हमारे बेस में OH के अलावा जो बाकी बचा हुआ पार्ट है विच इज Na, उसके साथ रिएक्ट करके एक सॉल्ट बनाएगा। और जैसे ही Na और SO4 ने आपस में रिएक्ट किया तो हमें सॉल्ट मिल गया Na2SO4 which is sodium sulphate. और फ्रेंड्स, जो बाकी H और OH बचे उन्होंने मिलकर बना दिया वाटर। तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने ये सीखा कि जब भी एक एसिड और एक बेस आपस में रिएक्ट करते हैं तो हमें मिलता है एक सॉल्ट और वाटर फॉर्म हो जाता है। और फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ये जो ऊपर रिएक्शन लिखी है ये एक बहुत ही स्पेशल रिएक्शन है और इसीलिए इसका एक बहुत स्पेशल नेम भी है जो कि है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन।
क्योंकि फ्रेंड्स होता यह है कि जो हमारा एसिड और बेस जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो वो एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर देते हैं, यानी कि एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, और इसीलिए इस रिएक्शन का नाम है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर में तो इतना ही, लेकिन नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे कि क्या होगा जब एक बेस या फिर एसिड एक मेटल के साथ रिएक्ट करेंगे। तो चलिए friends, I shall see you in the next lecture. I am sure students आपको ये लेक्चर बहुत ही पसंद आया होगा। तो अगर आप अपने हर कंसेप्ट को इतने ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग तरीके से क्लियर करना चाहते हैं तो डाउनलोड कीजिए हमारी PuStack app, जहां पर आपके लिए और भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि sample papers, back exercise solutions, written answers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.